अब बात करते हैं, जो main changes की गई है, इस bike में, पहले तो आपको, इसकी jो headlight है, पहले आपको थोड़ी convex type मिल जाती थी, अभी आपको straight मिलती है, second इसकी जो chasis type है, chasis change कर दी गई है, second इसकी suspension system बढ़ा दी गई है, से पहले आपको यहां पर किक रह जाता था अभी आपको किक रह नहीं मिलता है संपर कि जो barking से बढ़ा दी गई है प्रैस्ट आपको और भी चरहां पर से जर्ट आपको जिस्टक वहां पर मिलता था और डिसक को ब्रे configured उस्टक में आपको मिलता है और डिस्प्लेट यहां भी मिलता है गाड़ी हर एक तरफ से एक ही जैसे दिखती है अगर आपको पीछे से देखते हो तब आपको पता चलता है कि यह क्लासिक 350 नहीं है बाई लुकिंग एट इस टेल लाइट बस आज के वीडियो में इतना ही मिलते हैं कि अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले शेर करें आपने दोस्तों को